हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन है, उसमें जो Assistant Professor की भर्ती हुई थी, उसमें जो घोटाला हुआ है उसके बारे में। इस घोटाले का पता सीबीआई ने लगाया। इसमें क्या हुआ है, छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन में एक ही सेंटर से 36 लोग Assistant Professor बन गए। और लोग Assistant Professor कैसे बन गए, रिश्तेदारों को पहले ही दे दिए थे पेपर। जो मतलब कोई मतलब किसी का रिश्तेदार है, कोई नेता का रिश्तेदार है, कोई जो डिप्टी कलेक्टर है उसका रिश्तेदार है, या फिर जो छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें जो मेंबर है उनके रिश्तेदार हैं, उनके बहू भतीजे बाद इन्हीं इन्हीं के किसी को पेपर पहले ही बांट दिए गए। तो हुआ क्या, अब सीबीआई ने क्या इसमें पता किया। अब इसकी मोटा मोटी बात यह है कि भाई 2019 में भर्ती निकली थी परीक्षा, तेरह सौ चौरासी पदों के लिए ली गई थी परीक्षा। इसमें से गड़बड़ी मिली कि भाई Assistant Professor की भर्ती में गड़बड़ी हुई है। गड़बड़ी क्या हुई है, ये तो मोटा मोटी इन्होंने पकड़े हैं कि भाई इनके रिश्तेदार और ये हैं, इनसे इनसे बड़ा घोटाला मिलेगा ये जैसे जैसे आगे चलेगा ना। और कुछ तो ऐसे लोगों का सिलेक्शन हुआ है जो परीक्षा देने नहीं आया था, उनका भी सिलेक्शन। ये मतलब ये तो सीधा सीधा फर्जीवाड़ा ही है। अगर मान लो मैं एग्ज़ाम देने नहीं गया हूँ, मेरी अटेंडेंस नहीं लगी है, फिर भी मेरा सिलेक्शन हो रहा है, तो इसका मतलब तो ये तो ये तो मतलब सरासर मतलब नाइंसाफ़ी ही है। जब छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार थी तो ये Assistant Professor की भर्ती हुई थी। और इसके लिए क्या है, जो सीबीआई है, केंद्रीय जाँच एजेंसी है, सीबीआई है, उसने अपनी जानकारी तेज़ कर दी है। 9 जुलाई को उन्होंने दर्ज कराई एफआईआर में, मतलब कि भाई इसमें इस भर्ती में घोटाला हुआ है। अब सबसे बड़ा कल्प्रिट कौन है वो देखिए आप। अब जो टॉपर थे शीर्ष के 5 नामों में, तो जो टामन सिंह थे आ, उनके ही रिलेटिव थे, उनके रिश्तेदारी थे। मतलब अब क्या है, जैसे छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन है, उसमें 5 तो इनके रिश्तेदार थे। कौन कौन? बहू, मतलब बेटा, बहू, बड़े बड़े भाई का बेटा, उसकी पुत्र वधू, बहन की बेटी, मतलब इनके वो करा ली इन्होंने सिलेक्शन। फिर इसके अलावा राज्यपाल के सचिव सहित डीआईजी नक्सल ऑपरेशन के भी, मतलब इसका मतलब है ना, इसमें मतलब जितने भी बड़े अधिकारी हैं, कोई मतलब जैसे मैं मतलब राज्यपाल ही शामिल है, बताओ उसमें क्या ही बचता है। राज्यपाल के सचिव जो उसके सेक्रेटरी हैं, उसके अलावा डीआईजी डीआईजी के जो रिलेटिव हैं वो भी इसमें शामिल है, तो क्या ही क्या ही बचता है, क्या उम्मीद करोगे आप ट्रांसपेरेंसी की। मतलब ये 36 तो इन्होंने मतलब बताएँ कि भाई इनके रिश्तेदार, इसके अलावा इन्होंने वहाँ पे जो पैसे लेके या फर्जीवाड़ा करके या पेपर लीक करा के कितने, मतलब जब उन्होंने पहले पेपर पढ़ लिया तो और लोगों ने भी पहले पेपर पढ़ा होगा। इस पे आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर लीजिए, और आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
अब हुआ क्या, पहले तो जो मतलब अब्सेंट थे अभ्यर्थी उनका ही चयन कर लिया गया। अब जैसे मान लो एक जगह पे मान लो पचास स्टूडेंट बैठते बैठे हुए हैं, उनमें से छत्तीस बच्चों को असिस्टेंट, मान लो एक कमरे में पचास बच्चे बैठे उनमें से छत्तीस Assistant Professor बन जाए, बाकी मतलब जितने भी छत्तीसगढ़ में परीक्षा हो रही है वहाँ पे कोई मतलब एक सेंटर में मतलब हज़ार बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं जा रहे हैं, उसमें से एक भी ना बने, तो मतलब थोड़ी सोचने की बात है। अब इस वहाँ पे क्या था, जो छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन थे ना, उसके अध्यक्ष थे ये टामन सिंह ना, जो अब टामन, इसका इनका पूरा नाम टामन सिंह सोनवानी था। और कुछ जैसे जो उस टाइम पे कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो उनके नेताओं के रिलेटिव थे। और इतना ही नहीं, उस टाइम पे मतलब अफसरों अफसरों के रिलेटिव, जो कांग्रेस के जो नेता थे उनके रिलेटिव, उनको पहले ही क्वेश्चन पेपर दे दिया गया था। अब बताओ क्या आप अगर हरियाणा में भी निकल गए तो आप क्या उम्मीद करते हो, क्या मिलेंगे नहीं पहले पेपर? लोगों को मिल जाएंगे। राजस्थान में निकल गए तो क्या लोगों को पहले पेपर मिलेंगे नहीं? अभी इतनी बड़ी बड़ी भर्ती आ रही है। आज ही के दिन की अगर हम बात करें तो जो आ, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला है कि भाई सात साल में एक भी पेपर लीक नहीं हुआ। क्या आपको लगता है कि सात साल में एक भी पेपर लीक नहीं हुआ? अगर आपको लगता है कि हाँ, अगर नहीं हुआ है तो आप यस बोल सकते हैं कि भाई नहीं हुआ। अगर नहीं, अगर हुआ है तो आप बता सकते हो कि भाई हाँ मेरे मेरी नॉलेज में ये वाला पेपर लीक हुआ है। अब सीबीआई क्या करेगी, जो इलेक्ट्रिक उपकरण है ना, मान लो फ़ोन हो गया, लैपटॉप हो गया, इस तरह की चीज़ें है ना, जो तत्कालीन जो अध्यक्ष हैं, उन जो सोनवानी अध्यक्ष जी हैं और जो सचिव हैं ध्रुव और जो एग्ज़ाम कंट्रोलर है वासनिक, उनके घर पे छापामारी करके ये कर ली उन्होंने जब्त। इसके अलावा जो सीपीजी के जो दफ्तर हैं वहाँ से भी मतलब उन्होंने लैपटॉप वगैरह और ये सारी चीज़ें, हार्ड डिस्क वगैरह रिकवर कर लिया, डाटा की रिकवरी कर ली। तो अब ये केस चलेगा लंबा। अब जिन बच्चों का सिलेक्शन हो सिलेक्शन हुआ होगा तो उनको भी देखो, उन उन पे भी गाज गिरेगी। आप इसको बारे में क्या सोचते हैं आप मुझे बता सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thanks, have a nice day.